हेलो गाइस मैं हूँ समोन आप देख रहे हैं समोन टेगनों दस्तो आज इस वीडियो में रेड्मी वाई 3 का ट्रिप्स एंड ट्रिक बतने वाला हूँ अगर आपके पास रेड्मी का वाई 3 है या आप एफोन बाई करने के लिए सोज रहे थे तो एफ वीडियो आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है क्योंकि एफ वीडियो देखने के बात आप आसानी से आपके वाई 3 को यूज कर पाओगे ऐसे भी इस चैनल में रेड्मी वाई 3, रेल्मी 3 प्रो, रेड्मी नोट 7 प्रो एंड रेड्मी गो का गिवावे चल रहा है अगर उस गिवावे में पाडिसिबेट नहीं किये तो डिस्किप्शन में लिंक है उहाँ पे जाके जरू पाडिसिबेट करना तो बीना टाइम क्लिक करोगे तो यहाँ पे तरह-तरह की वालपेपर खुल्कर आ जाएगा अभी मेरे पास इन्टरनेट नहीं है कोई इसलिए किसी भी wallpaper नहीं आ रहा है जो आपके जब net रहेगा तब यहां पे बहुत सारे wallpaper खुलके आ जाएगा एंड आपके हिसाब से आप यहां पे चूज कर सकते हो उसका बाद जो फिचा से ओएगा इस ओडिच यहां पे आप क्लिक करोगे तो बहुत कुछ option खुलके आ गया है जैसे कि मैं आपको example देता हूँ अगर मुझको यह option पसंद आता है और मैं यहां पे टैब करके छोड़ देता हूँ तो यहां पे आ जाएगा no enough space यानि कि यहां पे space नहीं है पर ना ऐसी तरह कुछ आजाता अगर आपको पसंद है तो आप उहां पे जाके select कर सकते हो उस जैसे कि अगर आप place में क्लिक करोगे तो यहां पे देख साकते हो आप अलग तरीका के एक page खुलके आगया है जैसे कि आप cube में क्लिक करोगे तो एक अलग तरीका के आगया है rotate आप क्लिक करोगे तो एक अलग तरीके की आगया है आपको जो पसंद है यहां पे आके आप select क करके रख साकते हो उसके बाद जो फिचा से ओए गई सेट डिफल्ट स्कीन यहां पर आप क्लिक करोगे तो आपके हिसाब से आप यहां पर डिफल्ट स्कीन क्रिएट कर सकते हो उसके बाद जो फिचा से ओए गई सलोग होम स्कीन ले आउट यह क्या है मैं आपको बताता हूं जब dual finger से आप pinch करते थे तब यहाँ पे आप select कर सकते थे लेकिन गईस क्या होता है जब आप setting में click करोगे and log home skin layout में अगर click कर दोगे तो उसके बाद आप देख साकते हो pinch करने के बाद भी आप किसी भी apps में tap नहीं कर सकते यहाँ पे दिखाए दे रहा है home skin layout locked तो यहाँ पे आपको open करना पड़ेगा and उसके बाद ही आप देख साकते हो फिर से आ गया है उसके बाद जो फिचास है ओएगा इस more में आना पड़ेगा and यहाँ पे आप देख साकते हो so memory status यह क्या है मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे जब आप click करते हो तो सारा application खुलके यहाँ पे आ जाता है लेकिन यहाँ पे कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है जब आप यहाँ पे setting में आने के बाद more में आने के बाद जब show memory status on कर दोगे तो यहाँ पे आप देख साकते हो यहाँ पे आप click करोगे तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है 3GB से 2GB available है तो अगर आप यह करना चाहते हो तो यहाँ पे आके कर साकते हो उसके बाद यहाँ पे कुछ भी features नहीं है lock skin layout में आपको बता दिया हूँ उसके बाद आपको जाना पड़ेगा notification bar में यहाँ पे आने के बाद दोस्तो एक option है आप यहाँ पे देख साकते हो more by default यहाँ पे बहुत कुछ option दिया जाता है लेकिन आपको इन में से किसी भी option को हाटाना है तो more में आईए यहाँ पे आने के बाद दोस्तो अगर आपको चाहिए कि D&D आपको नहीं चाहिए इसको आप tap कीजिए और निचे की तरफ लेकर आजाईए तो यहाँ पे आ गया है और दोस्तो अगर आपको reading mood नहीं चाहिए तो आप यहाँ पे आपके छोड़ साकते हो तो reading mood यहाँ पे आ जाएगा अगर आपको skin recording चाहिए तो इसको tap करके उपर की तरफ ले आईए और डान कर दीजे दोस्तो देख साकते हो यहाँ पे skin recording आ गया है and dnd कहाँ पे guy up हो गया है तो आप यहाँ पे देख साकते हो उसके बाद जो features है आपको setting में जाना पड़ेगा and setting में जाने के बाद यहाँ पे बहुत कूछ features है मैं आपको एके करके बताता हूँ पहले आपको lock skin and password में आना पड़ेगा यहाँ पे पहला दो option आप सबी लोग जानते हो फेर मैं आपको नहीं बताऊँगा उसके बाद जो features है आप यहाँ पे देख साकते हो week lock skin for no TV के सान दोस्तों क्या होता है जब home skin जब आपके lock skin रहेगा तो यहाँ पे अगर आप notification सो करना चाते हो तो आप यहाँ पे यह कर सकते हो उसके बाद जो features है week with volume button दोस्तों यह क्या है हम सभी लोगों को पता है कि power button प्रेस करने से mobile on होता है लेकिन guys यहाँ पे अगर यह option on करोगे तो दोस्तों यहाँ पे volume आप अगर आप दबाओगे दोस्तों on हो जाएगा तो इसी तरह कूझ है दोस्तों उसके बाद जो फिचास है ओई guys launch camera दोस्तों यह क्या है मैं आपको बता देता हूँ इसको on करने के बाद अगर आपके phone जब off रहेगा जब silent में रहेगा तब volume down button को triple प्रेस किजिए and आपके camera open होके आ जाएगा तो काफी अच्छी बात यह लगा है मुझे उसके बाद जो फिचास है ओई guys मैं आपको बताता हूँ पहले setting में चलते हैं दोस्तों उसके बाद जो फिचास है ओई guys आपको advanced setting में आना पड़ेगा यहाँ पे आने के बाद दोस्तों एक option दिखाई देगा pocket mode दोस्तों एक क्या है मैं आपको बता देता हूँ जब आपके phone pocket में रहता है तब किसी भी call वागर आता है तो बहुत सारे लोगों को call receive हो जाता है लेकिन guys दोस्तों pocket mode on रहने के बाद जब आपके phone आप रहेगा औ ओए guys notification and status bar में आना पड़ेगा एंड यहाँ पे बहुत कुछ option है एके करके मैं आपको बता देता हूँ पहला जो option है ओए guys app notification अगर आप किसी भी app का notification नहीं चाहते हो तो by default यहाँ पे आखे आप आप कर सकते हो उसको बाद जो features है ओए guys so icon for incoming notification दोस्तों अगर आप किसी भी notification का icon देखाना चाहते हो यानि कि इसको अगर on करोगे तो यहाँ पे दिखाई देगा यहाँ पे कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है लेकिन जब notification आएगा यहाँ पे दिखाई देगा उसके बाद जो features है ओए guys so connection speed यह क्या होता है जब आप internet करोगे तो आपके mobile में कितना speed दे रहा है यहाँ पे so करेगा अगर इसको आप on करके रखोगे तो उसके बाद जो फिचास है ओए guys battery यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे दो option दिया गया है percentage and graphics दोस्तों यहाँ पे आप देख साकते हो percentage दिखाई दे रहा है लेकिन guys यहाँ पे आप graphics में क्लिक दोस्तों जो लॉक स्कीन दिखा रहा है यह अगर नहीं दिखाना चाहते हो तो आप बंद कर सकते हो उसके बाद जो फिचास है ओए guys full skin display यहाँ पे आप टैप करोगे दोस्तों यहाँ पे justice दिया गया है बटन दिया गया है अगर आपको बटन पसंद नहीं है justice पसंद है त आप home में चले जाओगे back करना पड़ेगा तो यहाँ पे back कर सकते हो यहाँ पे back कर सकते हो दोस्तों अगर आपको सारे apps एकसाब चाहिए तो आप उसी तरह जाके tap कर सकते हो तो आपके आजाएगा अभी के लिए मैं बंद करता हूं उसके बाद जो फिचास है ओए guys full skin mode दो यहाँ पे by default off रहता है तो आप यहाँ पे आके उसको on कर सकते हो जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूं दोस्तों जो emi store है यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ से off हो जाएगा लेकिन अगर आप इसको यहाँ पे on करोगे तो दोस्तों आपके full skin में दिखाई देगा आपके सबसे आप यहाँ पे कर सकते हो उसके पाद जो फिचास है ओएगा इस सेकेंड स्पेस एक क्या होता है मैं आपको बता देता हूं अगर आपके फोन आपके दोस्तों को दे रहे हो और आप नहीं चाहते हो कि आपका जो परसोनल डीटेल्स है वो आपके फ्रेंट दिखे तो आप सेकेंड स्पेस आउन करके दीदीजिए उसको और उसके हातों में बिल्कुल जो नया फोन होता है उसी तरह देखने को मिलेगा आपका जो परसोनल लेटा है वो नहीं मिलेगा उसके पाद जो फिचास है ओएगा इस बैटरी एंड पार्पोमेंस यहाँ पे आप क्लिक देख सकते हो क्विक बल इसको मैं दिखा देता हूं इसको अगर इनेबल करोगे तो एक बल जैसा आगया है आप यहाँ पर करोगे तो बहुत कुछ ऑप्सन आजाएगा जैसे कि लोग दिखाए देरा यहां पर टैप करने के बाद लोग हो जाई रहा है और दोस्तों इहां पे skin shot दिखाई देरा है skin shot हो जा रहा है तो आपके ऐसाबसे आप यह पे कर सकते हो और यहां पे बहुत सारे apps पिर रख सकाथ हो जैसे की यहां पे select shortcut में आऊगे और यहां पे home skin को change करना चाहते हो तो बहुत कुछ option दिया गया है आपके इसाब से आप यह पर कर सकते हो Bluetooth, silent यहाँ पर torch बहुत कुछ है यह कोई भी apps रखना चाहते हो तो भी आप रख सकते हो उसके बाद जो फिचास है ओहे गाइस on hand mode मैं आपको बता देता हूं किया है दोस्तो इसको अगर enable करोग दोस्तो home button से अगर back button की तरफ tap करके इस तरफ आओगे तो दोस्तो देख सकते हो छोटा हो गया है और आप one hand से इसको आप use कर सकते हो तो ऐसा कुछ फिचास है अगर आप करना चाहते हो तो यहाँ पर आके कर सकते हो मैं इसको बंद करता हूं आपके हिसाब से आप यहाँ select कर सकते हो 4.5 इंज भी कर सकते हो आपके हिसाब से आप यहाँ पर select कर सकते हो उसके बाद जो फिचास है वहीगाई इसे इसे बिलिटी यहाँ पर अगर आप जाओगे दोस्तों यहाँ पर बहुत कुछ फिचास दिया गया है जैसे कि मैं आपको एक एक करके बता रहा हूं जैसे कि power button end कल जब आप call होगा आप किसी से बात कर रहे हो तो power button क्लिक करने में call कर जाएगा auto rotate screen यह सबी को पता है mono audio यानि कि आप जब headphone लगा के सुनोगे तो आपके हिसाब से आप यहाँ पर setup कर सकते हो उसके बाद जो फिचास है वहीगाई इस display size यहाँ पर different दिया गया इस लगा है आपके हिशाफ से आप इसको बड़ा भी सकते हो और कमा भी सकते हो उसके पाद जो फिचास है ओएगाई स्काल्र इंवर्शन आपकी इससाब से एस सब आप एडजस्ट कर सकते हो उसके फिच और 8 एप्स आज़ जाते हो के आपके फोंडरी करना चाहते हो या आप के data backup करना चाहते हो तो यहां पर आके कर सकते हो उसके बाद जो फिचास है ओहे गाई इंस्टॉल्स एप्स यहां पर जो सारे एप्स इंस्टॉल हुआ है वो सारे एप्स आ जाएगा duals apps यानि कि क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ अगर इसको आप क्लिक करोगे और dual apps create हो रहा है मैं आपको बताता हूँ एक create हो गया है यहां पर मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों यहां पर एक facebook है दोस्तों यहां पर देख सकते हो एक facebook है लेकिन दूसरा एक facebook आ ग कर सकते हो लेकिन हर किसी भी एप स्याप यहां पर सापोर्ट नहीं करेगा उसके बाद जो फीचा से यहाई состо यहां पे आफ क्लिक करोगे तो आपके हिसाब से आप यहां पे एप लॉक कर सकते हो आपके फिंगर्पिंट से या पास्वार्ट से मैं अभी नहीं करता हूँ आपके हिसाब से आप यहां पे कर सकते हो उसका बाद जो फिचा से हैं स्कीन सोट आप यहां पे ट्रिपल फिंग आ जाएगा मैं आपको पुता देता हूँ तरी इंगर से स्वाइप करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो स्कॉल्ड का ओप्चन आ गया है एंड दोस्तो आप यहां पर देख सकते हैं अगर आप करना चाहते हो तो उसके वड़ जो फिचस है ओएगा इस एस कैमेरा में यहां पर मैं आपको बता देता हूँ यहां पर AI गया है अगर आप AI से फॉटो खिजना चाहते हो तो कर सकते हो short video दिया गया है अगर आप slow motion खिजना चाहते हो तो यहां पर आए एंड यहां पर आने के बात slow motion भी है time-lapse भी है तो आपके आप साब से आप यहां कर सकते हो स्टेटिक में आओगे तो बहुत कुछ option खुल के आ जाएगा जैसे कि video quality यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर video quality में आप सिर्फ full HD में video कहेश सकते हो 4K में video option नहीं दिया गया है आपके इसाब से आप यहाँ पर कर सकते हो fingerpin shooter है अगर आप चाहते हो कि फिंगर पिन से आपका जो फिक्चर है और खीच जाए तो आप यहाँ पर इनेवल करके रख सकते हो उसके पाद जो फिचास है वह गई सबसे बड़ी फिचास मैं आपको बताता हूँ दोस्तों और फिचास है सेलफी केमेरा में मैं आपको बताता अगर सेलफी केमेर की तरफ आओगे और दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक करोगे दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो बहुत कुछ ऑप्शन खुलके आगया है जैसी कि आप ग्रूप सेलफी क्लिक करके ग्रूप सेलफी भी ले सकते हो टाइमर भी आप यहाँ पर कर सकते हो और अगर आपके हाथ उठाओगे एंट नीचे की तरफ लेकर आजाओगे तो आपके फोटो खिच जाओगे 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 तो आपके फोटो खिच जाओ जाएगा मैं आपको दिखा देता हूं अबर की तरफ कर दिया एंड पिक्चर आ गया दोस्तों इसी तरह कुछ है अगर आप करना चाहते हो तो कर सकते हो और यह था कुछ